नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आज की ये अपडेट है pcs 2021 सभी सीटों की संख्या मैं आप सभी लोगों को क्लियर कर दूं, ये अपडेट मिल चुकी है। तो चलिए आइए आप सब लोगों को डिटेल में बता देते हैं कि क्या अपडेट है, कैसे है, चलिए देखते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जो भी चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आप सभी लोगों से मिस ना होने पाए। तो आइए देखते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, देखिए पहले नंबर पे है डिप्टी कलेक्टर का, जो कि बावन पद हैं, जिसमें जनरल के पच्चीस हैं। मैं जनरल जनरल की बताता चलूँगा, स्क्रीन पे आप सभी लोगों के बाकी सारे डिटेल लिखे हुए हैं, चाहे तो आप सभी लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जिसमें पुलिस उपाधीक्षक यानी डिप्टी एसपी की पच्चीस पदें थीं कुल, और जनरल की इसमें दस पदें थीं। और सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी की कुल तीन पदें थीं, जिसमें से जनरल की एक थी। खंड विकास अधिकारी की उनतालीस पदों में से जनरल के लिए अट्ठारह थी। पाँचवें नंबर पर जिला पंचायत राज अधिकारी के लिए आप सभी लोग का चार सीटें थी और एक है जनरल के लिए। अधिशासी अधिकारी श्रेणी वन के बारह सीटों में से चार है जनरल के लिए। और नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें सात नंबर कॉलम में, जिसमें कार्य अधिकारी पंचायती राज के लिए, जिसमें दो सीटों में जनरल के लिए एक थी, दो सीटों में जनरल के लिए एक थी। और अधीक्षक कारागार की बात कर लें अगर हम लोग, तो इसमें नौ कुल सीटें थी, सात थी जनरल के लिए। उप निबंधन यानी निबंधन विभाग के लिए थी टोटल जो है चौंतीस, और जिसमें पंद्रह थी जनरल के लिए। सहायक नियंत्रण विधिक माप विज्ञान के लिए एक में से एक जनरल के लिए ही थी। गन्ना निरीक्षक एवं सहायक चीनी आयुक्त के तीन सीटों में से जनरल के लिए एक भी सीट नहीं थी, बाकी सीटों की संख्या थी। सहायक भंडार क्रय अधिकारी का जो पद था, इसमें पदों की संख्या थी एक में से एक। जिला कमांडेंट होमगार्ड के लिए थी छः पदों में से पाँच जनरल के लिए। जिला गन्ना अधिकारी बीज के लिए थी तीन में से जनरल के लिए एक भी सीट नहीं थी। और अठारह नंबर की बात कर, पंद्रह नंबर की बात कर लें तो सहायक निर्देशक उद्यान के लिए थी पाँच सीटों में से तीन। और जिला परिवीक्षा अधिकारी की बात कर लें महिला एवं बाल विभाग में, तो एक सीटों में से एक जनरल के लिए थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट है सत्रह नंबर, इसमें से सत्रह नंबर सहायक शोध अधिकारी के लिए। सहायक शोध अधिकारी की दो सीटें थी जनरल की, और इसमें दो सीटें संपूर्ण सीट थी, दो जनरल के लिए। वित्त एवं लेखाधिकारी के लिए आठ सीटें थी, आठ में से सात थी जनरल के लिए। सहायक आयुक्त एवं सहायक निबंधक सहकारिता के लिए कुल नौ सीटें थी, जिसमें से चार जनरल के लिए थी। प्रधानाचार्य के लिए दो सौ बानवे सीटें थीं, जिसमें से एक सौ दस जनरल के लिए थी। प्रबंधन प्रशासन सामान्य और औद्योगिक विकास के लिए तेरह में से ग्यारह थी। जिला खाद्यान्न विपणन अधिकारी के लिए एक में से जनरल के लिए एक भी नहीं थी। जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी के लिए तीन में से एक भी नहीं थी। नेक्स्ट बात करें तो जिला दिव्यांगजन अधिकारी के लिए थी, इसमें चौ दो में से एक भी नहीं थी। आबकारी निरीक्षक की बात कर लें, चौवालीस में से दो सीटें थी मात्र जनरल के लिए। प्रविधिक सहायक के लिए थी तेरह सीटों में से पाँच जनरल के लिए। श्रम प्रवर्तन अधिकारी के लिए थी सात में से तीन सीटें।
स्क्रीनशॉट आप सभी लोग ले सकते हैं इसका। और नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें से उपकारापाल के लिए, यानी जेल का जो उपकारापाल है उसमें कारागार के लिए इसमें कुल तीस सीटों में से तेरह सीटें जनरल के लिए थी। और इसमें नायब तहसीलदार एनटी की जो सीटें थी वो चौवन में से बाईस सीटें जनरल के लिए थी। बात कर लें इसमें एसीएफ क्षेत्रीय वन अधिकारी के लिए बात कर लें, सहायक वन संरक्षक और क्षेत्रीय वन अधिकारी की सीटों की संख्या की बात कर लें, जिसमें सहायक वन संरक्षक के लिए जो थी वो सीटों की संख्या कुल एक थी और वो भी सामान्य के कैटेगरी के लिए थी, और क्षेत्रीय वन अधिकारी के लिए पंद्रह थी, जिसको कि सामान्य के लिए दस थी। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार रही है सीटों की संख्या। और आप सभी लोगों को ये अपडेट मिला हो, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो जरूर लाइक कर दें, अपने दोस्त यार से शेयर कर दें। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।